नमस्कार दोस्तों, बड़ा ही खतरनाक दिन रहा आज आपका, बहुत ही वॉलेटिलिटी रही और एक न्यूज ने पूरे बाजार को हिला के रख दिया। ऐसा क्या हुआ मार्केट के अंदर में जो मार्केट औंधे मुंह गिरी, औंधे मुंह। जी हाँ, सुबह जब लाइव सेशन हमने नौ बज के पंद्रह मिनट पे स्टार्ट किया था तब मैंने आपको कहा था क्लियरली कि बाजार सत्रह हजार का जो लेवल है, सत्रह हजार एक सौ का लेवल तो रेजिस्टेंस फॉर द डे हो गया है, वो मुझे दिखाई दे रहा था और मैंने बहुत क्लियरली आपको मार्क भी किया था कि हाँ वो सत्रह हजार का लेवल, सत्रह हजार एक सौ का लेवल आज पूरे दिन क्रॉस नहीं होगा। आप उस लाइव सेशन को जाके देख सकते हैं, सब कुछ चैनल पर रिकॉर्डेड अवेलेबल है। वहां से I was expecting कि सत्रह हजार तीस के आसपास बाजार आएगा जब मैं साढ़े दस बजे निफ्टी को क्लोज कर रहा था, अपने लाइव सेशन को क्लोज कर रहा था। सत्रह हजार तीस भी आया, उसके नीचे भी गया। उसके बाद मुझे किसी काम से जाना हुआ था, आपको मालूम है मुझे, पर मैंने आपको बहुत ही क्लियर कहा था कि बाजार में सेलिंग प्रेशर है और नीचे तक सेलिंग प्रेशर सोलह हजार छह सौ, सोलह हजार सात सौ तक सेलिंग प्रेशर बन रहा है, ये बहुत ही क्लियर कट आपको बता दिया गया था। तो बाइंग हम उसमें नहीं करने वाले थे, बाइंग को हम अवॉइड कर रहे थे और ऐसा ही हुआ बाजार में। बट इसकी मुख्य वजह क्या रही? इसकी मुख्य वजह अगर आप गूगल करें तो आपको अभी तक मिल भी गई होगी। इसकी सबसे बड़ी वजह रही आज का आरबीआई का सरप्राइज। आखिरी के क्षणों में आरबीआई ने बहुत ही जबरदस्त सरप्राइज दिया और 40 बेसिस पॉइंट से जो की लेंडिंग रेट्स है उनको बढ़ा दिया। इससे पूरा का पूरा बाजार ताश के पत्ते की तरह ढह गया। आप देखिए पूरा का पूरा बाजार, बैंक रेट तीन परसेंट के आसपास में, रियलिटी तीन परसेंट के आसपास में, metals, IT, FMCG two percent, commodities two point three percent, pharma two point six percent, infra two percent, सब कुछ गिरा, निफ्टी ऑटो टू परसेंट। होता क्या है कि जब बैंक रेपो रेट्स या लेंडिंग रेट्स बढ़ा देता है कभी भी, तो बैंक के रेट्स का और मार्केट का एक इनवर्स रिलेशनशिप है। जब भी इंटरेस्ट रेट्स घटाए जाते हैं, बाजार में एक तेजी देखने को मिलती है। लोगों को लगता है कि बैंक्स में पैसा कौन देगा, बाजार में पैसा लेके आओ। जब बैंक्स ज्यादा रेट देने लग जाते हैं, इंटरेस्ट रेट ज्यादा देने लगता है, तब लोगों को लगता है इन्फ्लेशन बहुत हाई है, बैंक्स में रेट्स बढ़ गए हैं, वहां पे पैसा थोड़ा सेफ भी दिखाई देता है, कम मिलेगा पर कम से थोड़ा सा ज्यादा मिलने लगता है। तो सारा का पैसा, सारा का सारा पैसा ये देखा जाता है कि जब ऐसे ग्लोबल सिनेरियोज, ऐसे क्राइसिस के चल रहे हो या ऐसे अनसर्टेनिटी के चल रहे हो, जैसा फॉर एग्जांपल अभी देखा हमने वॉर सिचुएशन चल रही है, इन्फ्लेशन की बात हो रही है, फेड भी रेट बढ़ाने की बात कर, दूसरी बार फिफ्टी बेसिस पॉइंट फेड भी रेट बढ़ा सकता है। मार्केट हालांकि Repo Rate को एंटिसिपेट कर रही थी, बट अचानक से सरप्राइजिंगली फोर्टी बेसिस पॉइंट का बढ़ाना, मार्केट ने इसको बिल्कुल भी वेलकम नहीं किया और बाजार ताश के पत्तों की तरह ढह गया। क्या मार्केट खत्म हो गई? एक इंटरेस्ट रेट बढ़ा, ठीक है, मार्केट ने इसको रिएक्ट किया, कुछ दिन मार्केट इसको और रिएक्ट करेगी। अब यहां से हमें की लेवल्स को ढूंढना होगा कि हम कौन से ऐसे की लेवल्स हैं जहां पे हम ट्रेड कर सकते हैं, या अगर आप फंस गए हैं तो कहां पे हम एवरेज करने की कोशिश कर सकते हैं। दोस्तों सोलह हज़ार छह सौ चालीस का जो आज का लो है, सिक्स फोर्टी के आसपास का जो, हालांकि एक यूटर्न आप देख सकते हैं, यहां से बाजार ने थोड़ा सा यूटर्न लेने की कोशिश की और सिक्स नाइनटी फोर के आसपास में बंद हुआ। तो यहाँ पे Sixteen thousand six forty one, this will be a very very crucial level, very crucial level. आज बाजार का जो ट्रेंड देखने को मिला, बाजार का ट्रेंड बहुत ही क्लियर था कि बाजार पूरे दिन एक डाउन ट्रेंड में ही चला है। ठीक है, ये डाउन ट्रेंड का मार्केट था और ये बहुत ही क्लियरली हमारे सामने विजिबल था। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर में मार्केट जब डाउन ट्रेंड में आती है तो आपको यहाँ से अपनी पोजीशंस को सेल ऑन राइज की स्ट्रेटेजी के साथ में आपको अप्लाई करना चाहिए। जब भी बाजार एक पुल बैक लेता है आपको देखना चाहिए कौन से लेवल्स हैं, उसके बाद ही काम करना चाहिए। दोस्तों लेवल्स अगर आपको चाहिए, अगर आपको बाजार का लाइव एनालिसिस चाहिए तो डेली नौ बज के पंद्रह मिनट पे आप आ सकते हैं। डेली लाइव सेशन होता है मार्केट में और दस बज के तीस मिनट के आसपास तक हम जरूर इसको करते हैं और आपके स्टॉक्स भी लेने की कोशिश करते हैं और पूरे दिन का एक रुझान ऑप्शन चेन को देख के हम देने की कोशिश करते हैं कि ऑप्शन चेन में बन क्या रहा है। जैसा मॉर्निंग में हम लोग क्लियर थे कि भाई ऑप्शन चेन के अंदर में एक डाउन ट्रेंड होने की संभावना दिख रही है, एक सेलिंग प्रेशर है, बार बार मैं कहता सेलिंग प्रेशर है, सेलिंग प्रेशर है, तो हमें बाइंग में नहीं बैठना था। आज बहुत ही ज़्यादा क्लियर कट बाय हम लोगों ने नहीं की, पर जहां भी की जो भी स्टॉप लॉसेस थे सबके सब स्टॉप लॉसेस कटे हैं। बाजार में ऐसे भी दिन आते हैं, कोई बाजार में खुदा नहीं है, कोई भी परफेक्ट नहीं है, हमारे भी स्टॉप लॉसेस कटेंगे, कटते ही रहेंगे। इंट्राडे वालों के स्टॉप लॉसेस उनकी जिंदगी का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। बट आपको अगर आप स्विंग trading कर रहे हैं तो आप उसमें एक्युमुलेट करने की कोशिश कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो जो लेवल्स निकल के आ रहे हैं 16,641 अब एक नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट हमारा रह जाता है। 16,641 के ऊपर मार्केट अगर सस्टेन नहीं करता है, इसके नीचे फिर से बाजार चलता है तो सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी, थ्री एटी फोर, सोलह हज़ार दो सौ पचास, ये लेवल भी इनएविटेबल है, क्योंकि अगर फेड एक और रेट हाई करता है इस महीने में तो ये बाजार में 16,000 तक के लेवल आ सकते हैं और ये चार्ट पे बहुत ही क्लियरली विजिबल है। अगर निफ्टी को हम देखने की कोशिश करें डेली चार्ट के ऊपर में, अगर हमारा सपोर्ट फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे भी ये देखेंगे कि बाजार ने पहले भी जब भी इसको तोड़ा है तो ये जो लेवल रहे हैं 16,400 तक के लेवल बहुत इंपॉर्टेंट रहे हैं। 16,400 का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ भी रहने वाला है, क्योंकि बाजार ने यहाँ से एक पुल बैक लिया था, फिर यहाँ पे आया था, थोड़ी देर इसके नीचे रहा था बाजार कुछ दिन के लिए, फिर ऊपर गया था, फिर दोबारा से। हालांकि बाजार का ट्रेंड आप देख सकते हैं एक डाउन ट्रेंड का ही दिखाई दे रहा है, एक लोअर हाई और लोअर लो की सीक्वेंस को बाजार बनाते हुए चल रहा है और ये ही बाजार के डाउन ट्रेंड की पहचान होती है कि you keep booking your profits. तो यहाँ पे दिस लेवल 16,000 जो पहले भी एक इंपॉर्टेंट लेवल था गाइस, ये एक मदर ऑफ ऑल सपोर्ट्स रहने वाला है। बाजार 16,000 के नीचे निकलेगा तो हम फिर से चौदह, साढ़े चौदह हज़ार के विटनेस कर सकते हैं। बट आपको पेसिमिस्ट होने की जरूरत नहीं है, आपको डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जो भी होगा बाजार हमारे सामने होगा, लाइव सेशंस में होगा, हम बाजार को सामने से पकड़ने की कोशिश करेंगे, वो लेवल्स यहाँ डिस्कस करने की कोशिश करेंगे जो बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले। 36,000 का अभी एक रेजिस्टेंस बन चुका है बैंक निफ्टी के लिए। अगर हम बैंक निफ्टी को देखने की कोशिश करें तो यहाँ पे कल इंटरेस्टिंग हुआ, 641 अगर ब्रेक करता है तो फिर हम एक नया लो तलाशेंगे, नया एक सपोर्ट फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। बट अगर 16,641 अगर मेंटेन हो जाता है तो फिर हमारे लिए एक रिवर्सल के चांसेस बाजार में बहुत अच्छे से बन जाएंगे। तो चलिए देखते हैं बैंक निफ्टी में हमें क्या सिचुएशंस दिखाई दे रही हैं। क्या बैंक निफ्टी, क्योंकि बैंक तो वर्स्ट हिट होंगे ही होंगे, बैंक के शेयर्स तो बहुत बुरी तरह से गिरे, इसको लेड किया रियलिटी ने, बैंक्स ने, ओवरऑल पूरे पूरे सेक्टर्स में सेलिंग देखने को मिली है। ऑटो भी ढाई परसेंट, तीन परसेंट के आसपास में गिरा है। तो यहाँ पे 35,317 के आसपास की हमारी जो क्लोजिंग है बैंक निफ्टी की है, तो यहाँ पे जो सपोर्ट निकल के आ रहा है, अभी बाजार एक रेजिस्टेंस के नीचे में है 344 के ऊपर में, इसके ऊपर चलेगा तो हम एक ब्रेकआउट देख सकते हैं वापस 35,700 या 36,000 के भी निकलते हुए देख सकते हैं, एक शॉर्ट कवरिंग आ सकती है। बट एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट अब रहने वाला है 35,156 का। अभी क्योंकि बाजार इसके नीचे है तो I am expecting कि thirty nine thirty four thousand nine sixty nine भी बाजार आपको टच कर सकता है। तो यहाँ पे देखने वाली बात यह होगी कि बैंक निफ्टी पैंतीस हजार एक सौ को अगर होल्ड कर पाए तो इंटरेस्टिंग होगा। ऑप्शन चेन का डेटा मंडे को बहुत ही क्लियरली भी बताएगा बाजार में क्या होने वाला है, बट यहाँ पे पैंतीस हजार एक सौ का लेवल है जो बहुत ही बहुत क्रूशियल। आप देख सकते हैं पहले भी बाजार ने थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास से एक पुल बैक देने की कोशिश की थी। यही लेवल है जहाँ पे बाजार ने कुछ टाइम बताया था, एक पुल बैक आया था। तो अगर ये लेवल इस बार ब्रेक होता है, इसके ब्रेक होने के चांसेस पूरे अच्छे से दिखाई दे रहे हैं, तो थर्टी फोर थाउजेंड इनएविटेबल होगा। तो थर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास में फिर हम as per the calculator also और as per the option chain also हम देखने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्ट लेवल्स क्या निकल के आ रहे हैं, फिर हम ट्रेड लेंगे। तो गाइज ये था निफ्टी का, बैंक निफ्टी का बाजार का हाल। और अगर आप भी एनालिसिस चाहते हैं तो प्लीज़ आप मुझे लाइव सेशन में ज्वाइन कीजिए। सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट पे डेली हम लाइव होते हैं। कोई अनसर्टेनिटी हो, कोई अनअवॉइडेबल सिचुएशन हो तो ही हम मिस करेंगे, नहीं तो हम सुबह आपके साथ रहने ही वाले हैं। दोस्तों ट्रेड सेफ, डरना मना है, बट अगर आपके पास पैसे हैं तो every dip, every correction, every crash is an opportunity to buy good stocks at good pricings. क्योंकि अगर हम सोचते हैं कि मेरे हाथ से रिलायंस छूट गया, मेरे हाथ से विप्रो छूट गया, तो ऐसे सभी स्टॉक्स अगर आप अपनी वॉच लिस्ट में रखते हैं जो अपनी लाइफ में आप बाय करना चाहते हैं, तो these crashes and corrections will give you an opportunity. तो अगर अपने अच्छे अच्छे पसंदीदा stock के अंदर में आप ऐसा ही भी प्लान कर सकते हैं, हर महीने कुछ पैसा डाल सकते हैं, एक्स्ट्रा पैसा सरप्लस है तो अच्छे stock जिनको आप लेना चाहते थे नहीं ले पाए थे, अब ले पा रहे हैं तो उनको जरूर लीजिए। यही stock market की ब्यूटी है। करेक्शंस में, क्रैशेस में लोग भाग जाते हैं, रिटेल लोग भाग जाते हैं, बट हमको डरना नहीं है। गाइस अगर मार्केट मूड की बात की जाए, मार्केट मूड इंडेक्स मैंने आपको देखना बताया था, मैंने आपको कहा था मार्केट एग्जैक्टली बहुत ही ज्यादा एक ग्रीड जोन में चल रही थी बाजार। यहाँ पे मार्केट का मूड देख लेते हैं। अगर यहाँ पे अब क्या गया, देखिए अब बाजार जहाँ एक्सट्रीम ग्रीड में था अब वापस की तरफ चल रहा है। आप देखिए यहाँ से कुछ दिन पहले बाजार यहाँ था, ग्रीड से बाजार फियर की टेरिटरी में एंटर होने वाला है। जब फियर की टेरिटरी में एंटर होगा तो हम पोजीशंस को एक्युमुलेट करना स्टार्ट करेंगे, और जब एक्सट्रीम फियर में होगा तो हम यहाँ पोजीशंस डबल ट्रिपल ऐड कर सकते हैं। तो एक बार इसको चेक कर लिया कीजिए, ये बहुत ही फेयर आइडिया हमें यहाँ से मिल जाता है। गारंटी किसी चीज की नहीं है, बट एक बहुत अच्छा आइडिया मिल जाता है कि पब्लिक क्या सोच रही है। तो पब्लिक के विपरीत बाजार हमेशा काम करता है। लोग ग्रीडी होते हैं तो बाजार गिरता है। बहुत बड़ा आईपीओ आ रहा है एलआईसी का। अगर आपको आईपीओ अप्लाई करना है तो अपना डीमैट अकाउंट अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इंडिया के बेस्ट ब्रोकर्स के आपको लिंक दिए हुए हैं, और बेस्ट ब्रोकर्स के लिंक खोलने के साथ साथ में आपको एक और फायदा मिलने वाला है। आप आईपीओ तो अप्लाई कर ही पाएंगे, साथ में आपको मिलेगा Trend Trading Calculator का एक महीने का फ्री ट्रायल। तो go and use your trial right now. मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।